हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे shin pain के बारे में। सबसे पहले बता दूं shin pain होती क्या है। shin pain हमारी जो लेग्स में शिन बोन होती है वहाँ पर जो shin pain है स्टार्ट होती है और इसके कारण ये होते हैं जब आप अपनी लेग्स का ओवर यूज़ करते हैं या आपकी जो बोन है उसे लोड लेने की आदत नहीं है, तो जब भी आप स्टार्टिंग में running स्टार्ट करते हैं तो आपकी शिन बोन को एक हिसाब से आप लगा लो उस आदत नहीं होती लोड लेने की। जब उसके ऊपर लोड पड़ता है, जब आप running स्टार्ट करते हैं, तब shin pain स्टार्ट हो जाती है। जो ये shin pain होती है, जो भी न्यू रनर है, ज़्यादातर ये 99% होती होती है। बस आप इसमें इतना कर सकते हैं, इसका आप जो असर है वो कम कर सकते हैं और जल्दी से जल्दी रिकवर कर सकते हैं अगर आप कुछ सावधानियां स्टार्टिंग में कुछ सावधानियां रखते हैं तो। तो सावधानियां वो क्या रख सकते हैं, इसमें क्या होता है कि स्टार्टिंग में कभी भी आपने ओवर यूज़ नहीं करना लेग्स का, यानी कि पुराने जो रनर होते हैं या कोई भी जो हैवी workout लगाते हैं स्टार्टिंग में उन्हें देखकर कभी भी आपने हैवी workout नहीं करना। रोड के ऊपर running नहीं करनी होती स्टार्टिंग में, ठीक है। अगर आप running करना चाहते हैं, जिस तरह आप ये मेरे पीछे ग्राउंड देख रहे हैं, ग्रीन ग्रास आप देख रहे हैं, तो इस तरह की ग्रास के ऊपर स्लो running कीजिए। शूज़ जो होते हैं स्टार्टिंग में कभी भी स्पाइक्स पहनकर running वगैरह आप मत कीजिए। थोड़ी मोटी सॉल वाला शूज़ जो होता है वो आप यूज़ कीजिए, जि, जिसमें आपकी लेग्स कंफर्टेबल रहें और ज़्यादा प्रेशर running करते वक्त ना पड़े। स्टार्टिंग में ज़्यादा स्प्रिंट workout हो गया या कोई भी जिम की जो एक्सरसाइज होती है या stair workout, जैसे ये सीढ़ियाँ आप मेरे बैक साइड देख रहे हैं, इसके ऊपर स्टार्टिंग में workout आपने नहीं करना होता। तो इससे आपकी जो शिन बोन है उसके ऊपर काफ़ी लोड पड़ता है, जिसकी वजह से आपके shin pain स्टार्ट हो जाती है। तो आपने क्या करना है, स्टार्टिंग में स्लो running करनी है पहला कम से कम एक महीना ग्रास के ऊपर, यहाँ जैसे ये मिट्टी का ट्रैक आप मेरे बैक साइड देख रहे हैं, इसके ऊपर आप running कर सकते हैं। थोड़ी बहुत ही shin pain होगी होगी स्टार्टिंग में, बस आप अगर ये सावधानियाँ रखते हैं, आप स्लो running करते हैं, हार्ड ट्रैक के ऊपर running नहीं कर सकते कर रहे आप, तो इससे इसका जो असर है वो कम होगा। और हमेशा याद रखें running के बाद stretching ज़रूर कीजिए, ठीक है। stretching आप कीजिए, उससे आपकी जो लेग्स है वो कंफर्टेबल होती हैं बाद में running के बाद, जिसकी वजह से shin pain का जो असर है वो भी कम होगा। और स्टार्टिंग में हमेशा स्लो running कीजिए और उसके बावजूद भी अगर आपके shin pain होगी है तो आपने क्या करना है, कुछ दिनों के लिए, दो या तीन दिन के लिए workout बंद करें और एक दिन आप आइसिंग कीजिए बर्फ़ के साथ, ठीक है, दिन में चार बार। और नेक्स्ट डे आप थोड़ी जैसे हीट लीजिए, या तो आप बाल्टी में गर्म पानी डालकर उसमें डुबोकर बैठिए दिन में चार बार, तीन पाँच पाँच छः छः मिनट के लिए, और, और कुछ stretching exercise कीजिए। उसके जो stretching exercise है वो कैसे करनी है उसके लिए वीडियो मैं पहले से बना चुका हूँ, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह आप shin pain से बच सकते हैं। स्टार्टिंग में ओवर यूज़ मत कीजिए लेग्स का कभी भी, और दूसरा स्लो running कीजिए, ठीक है दोस्तों। अगर इसके अलावा आपकी कोई भी क्वेरी है हाई जंप को लेकर या running को लेकर, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपका रिप्लाई मैं ज़रूर करूंगा। तो बहुत ही जल्दी नई वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए दोस्तों good bye, have a nice day.